अग्निवीर में आप कॉन्ट्रैक्ट पर आपने नौकरी कर दिया, वह भी चलिए आपने कर दिया, लेकिन कोई शहीद हो जाएगा तो नेता के बेटा को अनुकंपा का लाभ मिलेगा, कोई सरकारी सेवक है उसको अनुकंपा का लाभ, लेकिन देश के सरहद पर शहीद हो जाएगा उसको अनुकंपा का लाभ नहीं, उसको पेंशन नहीं, अनुकंपा का लाभ नहीं मिलना ये देश की राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़ा हुआ मसला है। आठवें महीना में उम्र बढ़ गया, घट गया। nitish kumar जी का उम्र है तब ने सत्रह वर्ष मुख्यमंत्री रहे। ये नसीब होगा bihar में bjp के कोई नेता को हुआ नसीब? सत्रह वर्षों तक bihar में लगातार मुख्यमंत्री पद पर कोई व्यक्ति बैठा हुआ हो तो उसकी क्षमता है तब ना। जो मोक्ष की धरती है गया, सीता का श्राप था कि वहां पर जल नहीं रह सकता है, अहिंदू धर्म की अवधारणा वाले लोग हैं, ये तो नीतीश कुमार जी वो काम भी किए। फल्गु में रबर डैम बना करके देश भर से पिंडदान करने के लिए आइए और nitish kumar का जयकारा करिए। तब राजनीतिक चश्मे से अगर देखिएगा तो हम तो अनुरोध करेंगे कि जो लोग शराबबंदी की आलोचना करते हैं वो अपनी पत्नी बच्चे से लिखवा करके दे दें कि भाई राज्य में शराबबंदी खत्म हो जाए, तब हम मानेंगे कि उनमें आलोचना का पुरुषार्थ।
नमस्कार, news4nation देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ Ranjan Singh. bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar ने कल कहा कि भाजपा को अगर वोट दोगे तो नाश हो जाएगा और उसके अतिरिक्त वोट अगर आप देते हैं तो राज्य का, देश का और आपका भी विकास होगा। जिसके बाद अब भारतीय जनता पार्टी का कहना है कि उनके परिवारवाद का विकास होगा। nitish kumar इस तरीके की बात कह रहे हैं, उम्र के ऐसे पड़ाव पर इस तरह की बातें कर रहे हैं, उनका उम्र हो गया, इस तरह की बातें भाजपा कह रही है nitish kumar को लेकर। जो nitish kumar आठ महीने पहले भाजपा के साथ सरकार में थे तो वो nitish kumar के गुणगान करते थक नहीं रहे थे। अब nitish kumar की दिमागी स्थिति को लेकर सवाल उठा रहे हैं। बात करते हैं, JDU के मुख्य प्रवक्ता हैं हमारे साथ niraj kumar।
कि माननीय मुख्यमंत्री nitish kumar जी ने जो विकास को एक एजेंडा बनाया, विकास का मतलब केवल यह नहीं होता है कि आधारभूत संरचना का विकास, और bihar ने विकास दर के मामले में चाहे यूपीए या एनडीए हो तो nitish kumar जी के नेतृत्व में सरकार काम किया और विकास दर, औसत विकास दर bihar का कायम है। महत्वपूर्ण विषय रोजगार जैसा है भाई, आज अब तक 2022 तक केंद्र सरकार ने ये पार्लियामेंट में ऑन रिकॉर्ड कहा कि हमने सात लाख बाईस हजार एक सौ पैंतीस लोगों को मात्र रोजगार दिया।
और bihar का आप देखिएगा केवल शिक्षा विभाग ही साढ़े तीन लाख रोजगार दे चुका है। श्रम संसाधन छोड़ दीजिए, बीपीएससी का छोड़ दीजिए, तकनीकी सेवा आयोग, तो रोजगार एक महत्वपूर्ण विषय है। उन्होंने इस संदर्भ को कहा कि भाई अगर रोजगार जैसे महत्वपूर्ण समस्या का समाधान नहीं हो रहा है और देश की सरहद पर कोई शहीद हो जाएगा, अग्निवीर जैसी योजना, अग्निवीर में आप कॉन्ट्रैक्ट पर आपने नौकरी कर दिया, वह भी चलिए आपने कर दिया, लेकिन कोई शहीद हो जाएगा तो नेता के बेटा को अनुकंपा का लाभ मिलेगा, कोई सरकारी सेवक है उसको अनुकंपा का लाभ, लेकिन देश के सरहद पर शहीद हो जाएगा उसको अनुकंपा का लाभ नहीं, उसको पेंशन नहीं, अनुकंपा का लाभ नहीं मिलना यह देश की राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़ा हुआ मसला है। तो ऐसे सवालात को अगर nitish kumar जी ने उठाया है तो यह निश्चित रूप से चिंता का विषय है कि भाई शिक्षा का अधिकार कानून लागू है। आप पिछड़ा अति पिछड़ा की छात्रवृत्ति कक्षा एक से आठ तक खत्म कर दिया, जो सवर्णों को दस प्रतिशत आरक्षण दिया, तो दलित और पिछड़े को आप स्कॉलरशिप दे रहे हैं तो क्यों नहीं स्कॉलरशिप दीजिएगा, उनको भी छात्रवृत्ति मिलना चाहिए। जगजीवन राम छात्रावास योजना बंद कर दिया, तब शिक्षा के अधिकार कानून पर हमला, जो रोजगार का, रोजगार की सम्यक व्यवस्था होनी चाहिए उस, उस सवाल पर फेलियर है। महंगाई जैसे सवाल पर चिंता का विषय है। तो nitish kumar जी ने कहा भाई असमान विकास क्यों हो रहा है?
nitish kumar को कहा जा रहा है कि उनका उम्र हो गया है, अब कुछ कुछ बोलते जा रहे हैं।
अरे अरे आठे महीना में उम्र ग-, बढ़ गया, घट गया। nitish kumar जी का उम्र है तब ने सत्रह वर्ष मुख्यमंत्री रहे। ये नसीब होगा bihar में bjp के कोई नेता को हुआ नसीब? सत्रह वर्षों तक bihar में लगातार मुख्यमंत्री पद पर कोई व्यक्ति बैठा हुआ हो तो उसकी क्षमता है तब ना। भाई उनके क्षमता तो उनके सवाल से परेशान क्यों है? ये तो पैंतालीस एमएलए की पार्टी है, परेशान नहीं होना चाहिए।
भाजपा के लोग कह रहे हैं कि nitish kumar को अब मोक्ष की प्राप्ति हो जाए।
मोक्ष के लिए तो ह-, भाई अब इससे बड़ा उदाहरण क्या होगा? जो मोक्ष की धरती है गया, सीता का श्राप था कि वहां पर जल नहीं रह सकता है, अहिंदू धर्म की अवधारणा वाले लोग हैं, ये तो nitish kumar जी वो काम भी किए। फल्गु में रबर डैम बना करके देश भर से पिंडदान करने के लिए आई है और nitish kumar का जयकारा करिए। nitish kumar का तो काम बोलता है, आपका नारा बोलता है, यही अंतर है।
एक सवाल है कि मोतिहारी में जहरीली शराब से मौत हो गई है और विपक्ष का कहना है कि आप लोग जो है वो सिर्फ ढोंग रच रहे हैं, जहरीली शराब से मौतें आए दिन हो रही है, आप लोग कर क्या रहे हैं?
देखिए, जहरीली शराब से जो मौत हुई है वह निश्चित रूप से चिंता का विषय है और चुनौती का भी विषय है। तुरकौलिया में यह घटना हुई, प्रशासन ने सात लोगों की गिरफ्तारी सुनिश्चित किया है, पोस्टमार्टम रिपोर्ट प्रतीक्षारत है, उस दिशा में भी सार्थक कार्रवाई हो रही है। लेकिन इसको राजनीतिक चश्मे से लोग जो देखते हैं वह किसी की शराबबंदी जैसे महत्वपूर्ण अभियान पर ग्रहण लगाना चाहते हैं। पेट में दर्द हो रहा हो तब सर दर्द के इलाज नहीं होगा, इसका मतलब साफ साफ बोलिए शराबबंदी रहना चाहिए नहीं रहना चाहिए। और आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने राजनीतिक मतभेद रहते हुए 5 जनवरी 2017 को गुजरात के अनुभव के आधार पर उन्होंने कहा कि शराबबंदी लागू करके nitish kumar जी ने साहसिक फैसला लिया है, तमाम दलों को, संगठनों को सहयोग करना चाहिए, यह केवल सरकार के बस की बात नहीं है। यह आदरणीय प्रधानमंत्री जी राजनीतिक मतभेद था उस समय, उसके बावजूद कहा, क्यों कैसे कहा? इसलिए कहा कि गुजरात के अंदर में भी शराबबंदी 60 के दशक से लागू है, वहां भी ऐसी घटनाएं प्रतिवेदित होती है। तब राजनीतिक चश्मे से अगर देखिएगा तो हम तो अनुरोध करेंगे कि जो लोग शराबबंदी की आलोचना करते हैं वो अपनी पत्नी बच्चे से लिखवा करके दे दें कि भाई राज्य में शराबबंदी खत्म हो जाए, तब हम मानेंगे कि उनमें आलोचना का पुरुषार्थ है।
किनको कह रहे हैं भाजपा के?
जो नेता लोग कहते हैं शराबबंदी में जो मीन मेख निकालते हैं, उनसे अनुरोध है कि शराबबंदी लागू करने के लिए टोल फ्री नंबर कितना इस्तेमाल किया यह बताइए आप। आपने क्या अपनी जिम्मेवारी का निर्वहन किया? साथ ही साथ अपने परिजन में सबसे लिखवा करके दे दीजिए कि हमारा बेटा बेटी हमारी पत्नी कहती है कि शराबबंदी गलत है, शराबबंदी को खत्म होना चाहिए, तब एहसास हो जाएगा कि शराबबंदी का परिवार में क्या प्रभाव है। समाज में प्रभाव तो एहसास हो रहा है, लेकिन सम-, कैसे आपको एहसास होगा, इस बात का एहसास होगा अपने परिवार से लिखवा के दीजिए, तब पता चला कि खाना वाना भी बंद हो जाएगा।
लेकिन bihar में तो गुंडा राज है, भाजपा कह रही है,
अरे भाई इस ढंग की भाषा तो कोई गुंडा, कौन गुंडा है, कौन गुंडा है, कौन गुंडा है जो
आए दिन मर्डर हो रहा है, लूट हो रही है।
ये ने-, नेशनल क्राइम ब्यूरो का आंकड़ा है, अमित शाह जी का आंकड़ा है, ये मेरा आंकड़ा नहीं है, निकाल के देख ले लोग। ये तो पढ़ने लिखने की चीज है, ये बोलने की चीज थोड़े है। तो अगर रहता तो ये, ये, ये अपराधी सब जेल हो तो जेल खाली हो जाता। ये बेचारा आजादी की लड़ाई में जेल गया है सब। अरे भाई लंपटगिरी किया, जेल गया सब। कानून व्यवस्था यूएसपी है, यूनिक सेलिंग पॉइंट है, लगातार इसकी समीक्षा हम करते हैं।
चलिए, तो हमारे साथ JDU के मुख्य प्रवक्ता niraj kumar थे। सीधे तौर पर सवाल ये है कि आखिरकार bihar में जब जहरीली शराब से मौत हो रही है, विपक्ष सवाल पूछ रहा है, इनका कहना है कि भारतीय जनता पार्टी के जो नेता सवाल उठा रहे हैं वो अपनी पत्नी या बच्चे से लिखवा कर दे दें कि bihar में शराबबंदी चालू हो जानी चाहिए। देखते हैं आगे क्या होता है। news4nation के साथ नमस्कार।